अब आगे लिए जून मीनित अपने भादल सामनों इत्थे लिए कैया जिगा डॉक्साब नों तस्यागी इनना दे बुटने चेंज हो ने या वो किन्दे डॉक्साब ने किन्दे ठीक है जी आ टेस्स करवाई तुसी मैं टेस्स करवाई एक्सरे करवाई इसी जी विगारा क करवाई फिर केंदे जी उनना ने मेरी फाइल बुन वाती कि तुसी एडमेट हो जो कि डॉक्साब नाम है डॉक्टर सुनील महाजन मैं उनना के रिक्राइस किती डॉक्सामा बोट टाडे फेरे मार लेया में दोसे टीट्मेंट हुंदा तामी दसों नहीं दातामी दसों ड अधिनी केंदे भी ऐसे पेशन नामने कसान हो एजां डॉक्टर दाविने कसान हो जे ते पेशन दे फाइदेली स्कीम सरकार ने बनाईया कि या ते असी ते ही कवांगे भी जड़ी इत्थे फ्री चीजनों फ्री ही हो ले बिल्कुल जिव आजिश्मान दे भी तो कवर है बॉड़ी ऑपरेशन दे व जूरूर करना चाहिए और फ्री अफ्री अफ्री ऑफोस्त दे गाउर है आठ वीने हो गे और गरीव नू ता के खान दे हैं ते सब तो मारी गलबी जड़ी डियम सी या जिले देंच आजिश्मा जोईना थे उन्ह जाके जिदोने मसला थे अगर यहां पर यू कहें यह कहावत यहां पर फिट होती है अंधेर नगरी चौपट राजा टके सेर भाजी टके सेर खाजा यहां पर मरीजों के इलाज के लिए वैसे तो सरकारे यह गोशनाय करती है मरीजों को यह इलाज की सुवधा नहीं मिल रही है क्योंकि यहां पर डॉक्टर ही मरीजों से पैसे माग रहे हैं एक ऐसा ही मामला सामने आए एक बजर्ग जो की हैंडिकैप्ड है दोनों घुटने उसके खराब हो चुके हैं आठ महीने से उनका बेटा यहां पर इलाज करवाने के लिए धक्के खा रहा है लेकिन डॉक्टरों की और से बात नहीं सुनी गई यह देखिए यह देख सकते हैं डॉक्टर ने इसकी फाइल भी 23 जून 2021 को बना दी है लेकिन यह फाइल लेकर कई बार अपने यहां पर चक्कर कार चुका अपने पिता को साथ लाया एक बार इसका कहना है यह एक बार यहां पर आता है उसे कैब करनी पड़ती है और एक हजार बारा सो रुपया उसका खर्च हो जाता है डॉक्टर असीस से पचासी हजार उपया मांग रहे हैं तब ही कह रहे हैं कि इसके घुटने का इलाज होगा सबसे बड़ा सवाल यह है यदि सरकार की और से यह इलाज फ्री किया गया है तो फिर यह पैसे किस बात के मांग रहे हैं इन से पूछते हैं कि आखिका पूरा मामला क्या है तो पर पहले नाम दिसो तुसी मैं टैस्क करवाए एक्स एक राइट करवाई एसी जी वगारा करवाई फिर केंदे जिए उन्हाने मेरी फाइल बनवा आती कि तुसी एडमेट हो जो जो की फाइल यह इंगी है उत्ते ड सब्सक्राइब नहीं किता कियों ट्रीटमेंट नहीं की तो पैसे मंगे गए डॉक्टर सुनील महाजन मैं रिक्वाइस किती डॉक्षा मां बहुत टाड़े फिरे मार लिया में दूसरी ट्रीटमेंट हुंदा तामी दसों नहीं हुंदा तामी दसों डॉक्साब गेंदे यह बिए ना कोटेशना नहीं पासूंदे मैं बेलनी पासूंदे तड़ एदा जे बात अड़ तो पुने दो लगए लगदा सीपचासी यह पे जैकर दांगी एक गुड़ा सीपचासी आर्प अन्दे एक लाग सतर जार लाएंगे लाएंगे लाग सतर जार दो ग्राइब कर करने हो तुसी ने पैसे फिर दे राजी होगे देनों के नहीं मैंने पैसे नहीं दे सकता हूं दा ता में इति आना ईनी सिगा मैं आइश्मान काड मेरे फादर साथ बढ़े हैं वह देज सारी सरकारा यही पाइन लग तक दा इलाज फरी करते हैं चेंटर गौर्मेंट कीती भी इस तरह मेरे लूं परशान किता जा रहे मैं दोनों साब नूं मिलेया मैं सिवल सर्जन साब नूं भी मिलेया उन्हान ने मिनु क्या जी तुहीं समय आपने डॉक्टर दल्विंदर जी मिलो उन्हां को जाओ वो मिल दे निया दो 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 इसे डिप्टी मेडल कमिश्णर भी बैठने लाटो गुरमीत करो नो मिले तुछी डीमसी मैं मिलेया उन्हान ने मिनु ए कहता जी तुछी गुनान को हस्पिटल्स करवालो ना टरका आता मिनु जी पर कोई सुनवाई निया गी जी अथे सिवल हस्पिटल्स मलाब एक सो चार मरीज परेशान हो रहे हैं आठ मीने से इसके पिता की इनके पिता की फाइल बना दी गई है लेकिन डॉक्टर की और से मातर इसलिए प्रेशन नहीं किया जा रहा है क्योंकि इसके पैसे मांग रहा है वो एक गुटना का प्रेशन करने के 80-85,000 प्या जबकि सरकार ये कहती ह पैकेज फिक्स किये गए हैं प्राइवेट अस्पतालों में तो सुना था कि इस योजना का जो दो प्योग किया जा रहा है कई प्राइवेट अस्पतालों की और से ऐसे मरीजों का इलाज किया जा रहा था जहां पर जिस इलाज की मरीज को जरूरती नहीं थी बिना उसे कि अधिकारियों के साथ और उस डॉक्टर के साथ उसका इस बारे में क्या कहना है हमारे साथ हैं डिप्टी मेडिकल क्रमिशनर डॉक्टर गुरमीत को और इसे बात करते हैं साशी कर डॉक्षा एक तां यूश्मान दे तहट प्राइविट तब बंद होगे सरकारी इलाज हो रह है कि इसलो वैसे मिननों ने जस्ट गाली की दिया जै फिलाल तें कोई रिटन कंप्लेंट नी मेरको आई तो असी नानों फर्दर मैं गाइड कारता है जैस विले जिस अपांच जो मतलब ठीक समय देशी ते मैं नों कहता है चलो तुसी गुर्णानक दे बनानों क्या भी उ दो बंदा चेकर लगा रहा है जून जून दा थे आ रहे है जी दॉक्तर कदी टेस्ट कराने है ने आए नहीं दे रहे है यह एक तैंट मेरको लाजी आए यहां जी को प्लेंट भी नहीं कदी मेरको ने किती फरस्टाइम किती चलो इस देख तुसी तो तिकर वालो बाकि इ थे तरह कोई पैसा ते मुर्हे को नहीं लिया जाना डेजे लाजान दा इट सक्राइीं industry अध Wir मह sigma अनुछ प्राइबर्स यह देनी पैंदी यह दो बॉन है क्वेर किस एक यह काघे कोशा सेजार पलेना फ्रोश कहले हैं जी क्या का किसे प्रिटर्टे खिलाफ कोई कारवाई होएकि जड़े रॉक्टर सुनील माजन क्या जा रहा है कि रॉक्टर सुनील माजन ने शारा कीता जिये। तो जैसे निकल सौनों लगता किसे कोई दोस्य पाएंगे नोगिसे तुसी को रेटरन कम्प्लेंट तक किती नी इनान। क्यों नेति प्सक्राइब करता हो कि क्मभड़ी him out Adon says की क्भड़ी दियुक्याद काक्यां किס kg वैदायद करोगे क्योंकि पेशन्ट नक्सान ना हो ए पर जदे निए था ने संद्क्राइब कार चाहिए है। तक चुन गुण दे पर्रोपगंडा भी कारें नहीं है। नहीं भी वोटना पाओं कियोंके यहीं लोगां दा फ्री राज कारएं। फ्री इलाज नहीं आए, नहीं पैसे मंगे जा रहे हैं। ते लिए देखो जी आसी ते कदेनी कें देपी अचे पेशेंट ना ने कसान ओए जांड दोक्त देव ने लिए पेशेंट ने फादेली स्कीम सरकार ने बनाई या किया ते असी ते ही कवांगे भी जड़ी इत्थे फ्री चीजनों फ्री ही हो वे ठीका पेशेंट नो बाद तो बाद फाइदा मिले अनु गुनानक देव जाना चाहिए था यहां थे नदा लाज होजेगा थित्त होजे की करना चाहिए था नहीं तो देखते हैं सीजे नदा मतले ड़क सब एते कार साथ देते का देते कई वरी यह साथ को कई फिल्टी है इस लेवल ते ओवेलबल न डिप्ती मेडिकल क्रमेशनेंट का कहना है कि पैसे लिया जाना अपराध है क्योंकि यह सारी की सारी स्कीम फ्री है अब डॉक्टर से बात करेंगे उनके उन्हें बलाकर पूछा जाएगा पूछा जाएगा या मामले कोई लीपा पोती कर दी जाएगी यह तो आने वाला सम पिश्मान के तरह म्रीज का प्रेशन करने पर असी से पचासी जार पर मागे और शाब किये कहना तो अड़ते अरोप हैं सरे इस तरह कोई गाल नहीं मैं कोई पैसा नहीं किसे तो मंग गया ते बिल्कुल सारा सार चूट है ते फिर तुई लाट सब आठ मिने पहले तुश से इलेक्टिव सरजरी सर बांद किती हों या से किया उस्तो बाद पेशन मेरे को एक दोबर ही आए ने उदो एना नू पेहिंदा थोड़ा फरक से गा ते उस्तो बाद में को काल आए नहीं अट मीने जो पहले ही फाइल बनाई पेशन दी आठ मेने जोदा प्रेशन निकीत है फिर और क्या जा रहा है उन्हें शुक्यात करती तो अड़ी ते फिर फाइल तुसी उन्हों फड़ाती सर फाइल नहीं पेशन्ट एड्मिट ने किता हो ऐसेगा पेशन वस नौट एड्मिटेट ही वसी इन ऑन दो पीड़ी बेस से ले जांदे है कि नहीं हॉस्पिटल जड़ा यूश्मान दे तहट कदी तुसी के नहीं हो तरक अपरेशन कर चुके हो कदी किसे को पैसे ले जाने हैं जी यह डॉक्टर सुनील महाजान जिनका कहना है कि मरीज से पैसे नहीं मांगे गए हैं बात करेंगे सीनिय मेडिकल दिकरियों को साथ इस बारे में उनका क् जा रहे हैं एक पेशिंटी गल कर रहे हैं पेशिंट फरस्टाइम मेरे कमरे चाहीं सुबह पे उनने मनों कह कि डॉक्टर सुनील माजान नो मैं दखाया वा ते मेरे गुड़े ना प्रेशन ही हो कर रहे हैं मैंनों एक क्या भी ताड़ा आज शुमान दे वेचे काड़ बन मांदे वेचे कवर है का रहा हो प्रेशन ते ओजरूर करना चाहिए और फ्री अफ्कॉस्ट है का रहा है अब हम बात करेंगे जो सीनिय मेडिक करें डॉक्टर चंदर मौन उनके साथ उनका क्या कहना है लोक्षण तोड़े को योई सवाल है मरीज पटग्रिया अठ मीने त के वाग्धी दूसरा यह वी अजूश्मान है सब दा अलाज हो रहा है और जै अग्दाशिय मद्वा जन पेशेंट आया सिगया थे इन्हां ने जैक वी ढ़्मांड वो सामना टेकर्स सेलेक्ट करके ड़मांड सीनियर मेडिकल अप सनू दिति हम धी जरूर नहां तो जरू है कि जो यह आईश्मान के तहत मरीजों का यहां पर इलाज किया जाता है उसमें पैसे नहीं लिए जाते तो पिर अब डॉक्टर सच बोल रहे हैं या फिर मेरीज सच बोल रहे हैं यह तो जाच का विश हम बात करेंगे एंप्लाइज वैल फिर एस्टाइस्टाइज के चेयर मैंण राकेश शर्मा के साथ उनका क्या वारे साथ हैं आए उने रहे हैं त्यों डॉक्टर ओलों पैसे जा रहे मेरे था नहीं गाल आही आ ते बड़ी दोकता है उस तो बड़ी दोकता यह आ चैन्मेट यह था एक्की मिश्टाइथ ते तेई शेनों दी फाइल मनाती के इंडिमिशन दी आठ्ट मीने होगे है और गरीब नू ता के खांदे हां ते सब तो मारी कल भी जिडी डीम सी या जिले दें चार्ज आजिशमा जोईना दे उन्हों जाके जिदोंने मसलाते आँ चलियां दा उन्हों इदी को को करन ते ज पर चार हों दा लीडर भी को एस्टम लेक्षन आ पिंड़ पिंड़ जाके के चैना ते ही पंज लाख दा विमा काड़ देता जिते मदी काड़ों लाज हो गया ते आल आज़े हुंड़े इस साथ में निया जबंदे नूँ गोड़ेदानी परिशन नियो आदा ते क्यों चुठवो देया कोई किना मैंद दस लाखता मीमा कर दूँगा कोही किना पंचे लाखत ऊच्छ लाज़े ने उना पंतीं लाखता करो लाज दे कर ओ ते जिडी डीएंएंसी ने जिला संबालना वहिए इंसाफ नी देए क्री गुना ना चिल जो ते फिर एक स्टेटमेंट देन प्रेश्च प्याजी शमान दा लाज करान वास्ते सिवल अस्ताल नहीं आना चाहिए देखो सरकार के इंदी फ्री अथे डॉक्टरों मंगे जारे असी यार पचासी यार क्राइम एक बेर को जाई दा विशे जी एक गलत का लागी या कहे को पहें मंगने जो सरकार ने के सोलते दिती है जोड़ा फैदा जान जान ती आभी आजिव शमान वाले जड़ा वें देना जिदू इन तर्ट कला सेरी समय देया पिए तर्ट कला शहरी आगे कितो आ गया यार साड़े को मक्तोरा जा एसमीदिया यह भी जो दे सक्त एक्शना चाहिए दा ते जड़े दका आदमी चाहिए आप इस चीज वास्ते जिदी टुटियां हटियां वाले जब कोई आदे आओ दादे ने वी वी दिन तके खांदे रहेंदे उनना लेटा नहीं बिंदियां जिद्धा इदे गोडे नी अठा मी नहीं जबे एजब एजब इंप्लांट आगे या जिद्धा अ सारदार पेदी द्वाई लेंदो मुझबूर कीता जांदा किनक सच है बिल्कु यह सचाहिए अगी है जी कालियां पेडियां हर प्रफेशन चाहिए तो कालियां पेड़ा एगियां जड़ा मरीजाना खून चूह दियां उनना दे खलाफ एक्शन होना चाहिए बिल्कु सबसे बड़ा ये सवाल है कि आठ महीने से जो मरीज धक्के खा रहा है उसका इलाज यहां पर होगा या नहीं हमने डीम सीवी से भी बात की उनका कहना है कि यह गुर्नानक देव अस्पताल में अपने अप्रेशन कर वाले अगर ऐसा ही है तो फिर अस्पताल में क्यूं लि बड़े वाइदे तो करती हैं लेकिन जमीनी हकीकत कुछ और है कुछ काली भेडों की और से पूरे इस प्रफेशन को गंदा किया जा रहा है पंजाबी में एक हावत भी यह है कि अन्नी पिये ते कुता चटे यानिके इसका पूछने वाला इनको कोई नहीं ये भले ही अप यहाँ पर जो जन औशिदी बंद हुई है उसका कारण भी यह है कि डॉक्टरों ने अपनी दवाईयां बना रखी है यहाँ पर मरीजों को परिशान किया जाता है मरीजों को उन से उनका शोशन किया जाता है और मजबूर किया जाता है फलाँ जगा से टेस्ट करवाएं द परिशान हो रही है जनता और जनता का कोई भला होगा जनता की कोई सुनवाई होगी यह नहीं या मामले की लीपा पुती कर दी जाएगी जांच के नाम पर यह तो आने वाला समय ही बताएगा अम रिशा से डीफोज उसके लिए दीपक भंदारी की खास रिपर्ट